आज का पहला प्रश्न है, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों, यह दिवस मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 25 दिसंबर को। सुशासन दिवस कब मनाया गया है? तो 25 दिसंबर को मनाया गया है साथियों। अब जानते हैं साथियों कि यह दिवस क्यों मनाया जाता है साथियों। तो देखो साथियों, सुशासन दिवस जो आपका है ये अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर मनाया जाता है। अटल बिहारी वाजपेयी का जन्म हुआ था 25 दिसंबर 1924 को और इनका जन्म कहाँ हुआ था साथियों? तो मध्य प्रदेश के ग्वालियर में इनका जन्म हुआ था। साथियों, इनकी मृत्यु हुई थी 16 अगस्त 2008 को दिल्ली एम्स में साथियों। यह भारत के ग्यारहवें प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री भी रह चुके हैं। साथियों, प्रधानमंत्री के रूप में इनका कार्यकाल 16 मई 1996 से 1 जून 1996 और 19 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से 19 मई 2004 तक साथियों रहा है। इनके पिता का नाम था श्री कृष्ण बिहारी वाजपेयी और माता का नाम था कृष्णा देवी। साथियों, अटल बिहारी वाजपेयी को पद्म विभूषण पुरस्कार उन्नीस सौ बिरानवे में दिया गया और भारत रत्न दिया गया 2015 में साथियों। तो अटल बिहारी वाजपेयी को भारत रत्न कब दिया गया? 2015 में। साथियों, अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती के अवसर पर 25 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। साथियों, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने राज्यसभा में एक भाषण के दौरान उन्हें भारतीय राजनीति का भीष्म पितामह कहा था। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि अटल बिहारी वाजपेयी को भीष्म पितामह भारतीय राजनीति का किसने कहा था, तो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री और साथियों ये अर्थशास्त्री भी हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह, इन्होंने ही कहा था साथियों। साथियों, डॉक्टर मनमोहन सिंह जो हैं ये साथियों भारत के पूर्व प्रधानमंत्री थे और इन्होंने ही अटल बिहारी वाजपेयी को किस नाम से संबोधित किया था? तो भारतीय राजनीति के भीष्म पितामह साथियों। साथियों, अब दिसंबर महीने में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए हैं? तो देखो साथियों, बीएसएफ स्थापना दिवस कब मनाया गया? 1 दिसंबर को। विश्व एड्स दिवस कब मनाया गया? 1 दिसंबर को। एड्स दिवस का थीम था लेट कम्युनिटीज लीड। साथियों, नागालैंड ने अपना इकसठवां स्थापना दिवस कब मनाया है? तो 1 दिसंबर को मनाया है। अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस 2 दिसंबर को मनाया गया है। विश्व मृदा दिवस कब मनाया गया है? 5 दिसंबर को। साथियों साथियों विश्व मृदा दिवस का थीम क्या था? तो थीम साथियों था soil and water a source of life. अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस 7 दिसंबर को मनाया गया है।
सशस्त्र सेना झंडा दिवस 7 दिसंबर को मनाया गया है। मानवाधिकार दिवस कब मनाया गया है? तो 10 दिसंबर को मनाया गया। साथियों, अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस कब मनाया गया? तो 11 दिसंबर को मनाया गया है अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस। साथियों, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस 14 दिसंबर को मनाया गया है। विजय दिवस साथियों 16 दिसंबर को मनाया गया है। अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया गया? तो 18 दिसंबर को मनाया गया। गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया गया? 19 दिसंबर को साथियों, क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाल से आजाद हुआ था। विश्व बास्केटबॉल दिवस कब मनाया गया? 21 दिसंबर को। साथियों, बास्केटबॉल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होती है? तो ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। राष्ट्रीय किसान दिवस 23 दिसंबर को मनाया गया। राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया गया? तो 24 दिसंबर को साथियों मनाया गया राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस। साथियों, अगला प्रश्न हमारा है, देश की पहली एआई सिटी कौन बनेगी? तो साथियों, भारत की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिटी जो बनेगी वो बनेगी लखनऊ। कौन बनेगी? लखनऊ। अब लखनऊ साथियों उत्तर प्रदेश का शहर है। तो मैंने बताया था पिछले क्लास में आपको कि उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में साथियों, उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा का अनावरण किया गया है साथियों। और मैंने बताया था कि किसान दिवस पर साथियों उत्तर प्रदेश सरकार ने इक्यावन किसानों को ट्रैक्टर उपहार में दिया है। साथियों, उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है? लखनऊ। साथियों, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। यहाँ पे राज्यसभा 31 है और लोकसभा 80 है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, रानीपुर वन्य जीव अभ्यारण्य, पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में साथियों। साथियों, अमानगढ़ बाघ रिजर्व ये भी उत्तर प्रदेश में है। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर में है। साथियों, भारतीय दलहन शोध संस्थान कौन सा? तो भारतीय दलहन शोध संस्थान ये भी कानपुर में है और कानपुर है गंगा रिवर के किनारे। Small industries development bank of India SIDBI साथियों, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? लखनऊ में, और इसकी स्थापना हुई 2 अप्रैल 1990 को साथियों। साथियों, चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में है। लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी में साथियों है। अगर साथियों आपको कंफ्यूजन होता है कभी-कभी कि चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा लखनऊ में नहीं वाराणसी में है, तो याद रखना लाल बहादुर, व से बहादुर और व से वाराणसी, ऐसे याद रखना। अगर बहादुर आ जाए साथियों तो वाराणसी में है। तो अब कंफ्यूजन खत्म हो गया आपका कि लाल बहादुर वाराणसी में है और चौधरी चरण सिंह कहाँ है? लखनऊ में साथियों। ऐसे आप ट्रिक के जरिए साथियों याद कर लेना। या अगर बहादुर आ जाए तो व से बहादुर और व से वाराणसी साथियों मार लेना, ठीक।
साथियों साथियों अगला प्रश्न हमारा है, खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 का आयोजन कहाँ होगा? तो साथियों इसका आयोजन होगा तमिलनाडु में। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, कि खेलो इंडिया यूथ गेम जो होगा 2023 का ये भारत के तमिलनाडु राज्य में होगा साथियों। इसका आयोजन जो होगा वो 21 जनवरी 2024 को तमिलनाडु के चेन्नई में होगा, मदुरई में होगा, त्रिची में होगा और को-, कोयम्बटूर में साथियों होगा। ये सब शहरों में साथियों खेला जाएगा खेलो इंडिया यूथ गेम 2023। अब तमिलनाडु इसका आयोजन कर रहा है। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। तमिलनाडु के गवर्नर है आर एन रवि। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन है? एम के स्टालिन। तमिलनाडु में राज्यसभा 18 है और लोकसभा उनचालीस है। कुंडा परियोजना है कुंडा नदी पर और किस राज्य में है? तमिलनाडु में। साथियों टेलीग्राम पे साथियों मैंने राज्यपाल की सूची का साथियों पीडीएफ डाल दिया है। साथियों आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है। और साथियों वो कलेक्शन साथियों आप कलेक्ट कर लेना। साथियों देखो, मेट्टूर बांध कावेरी नदी पर है, पिल्लूर बांध भवानी नदी पर है, वेदांत गल अभ्यारण्य साथियों तमिलनाडु में है, इंदिरा गांधी अभ्यारण्य तमिलनाडु में है और सत्यमंगलम बाइक रिजर्व साथियों कौन सा? सत्यमंगलम बाइक रिजर्व तमिलनाडु में है। मुद्दुमलाई अभ्यारण्य, गुंदई राष्ट्रीय उद्यान, मन्नार की खाड़ी मरीन राष्ट्रीय उद्यान, तूतीकोरिन थर्मल पावर स्टेशन और पोंगल साथियों तमिलनाडु का मुख्य लोक त्योहार है। ये था तमिलनाडु के संबंध में साथियों महत्वपूर्ण स्टैटिक पॉइंट जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। साथियों ये पुस्तक है बहुत ही महत्वपूर्ण साथियों यह पुस्तक है। इस पुस्तक का नाम है breaking the mould. Breaking the mould ऐसे ही पूछेगा आपसे कि ब्रेकिंग द मोल्ड पुस्तक के लेखक कौन है, तो रघुराम जी राजन साथियों ब्रेकिंग द मोल्ड पुस्तक के लेखक हैं। ये आरबीआई के पूर्व गवर्नर भी रह चुके हैं साथियों। तो breaking the mould reimagining India's economic future पुस्तक के लेखक कौन है? रघुराम जी राजन। साथियों आपसे इतना भी पूछ सकता है कि ब्रेकिंग द मोल्ड पुस्तक के लेखक कौन है, तो क्या टिक करोगे आप? रघुराम जी राजन साथियों। साथियों देखो और भी कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक हैं, जैसे कि टॉम्ब ऑफ सैंड रेत की समाधि गीतांजलि श्री के द्वारा लिखा गया है साथियों। साथियों देखो कुछ अधूरे शब्द आशुतोष अग्निहोत्री के द्वारा लिखा गया है। ए नेशन टू प्रोटेक्ट साथियों प्रियम गांधी मोदी के द्वारा लिखा गया है। उड़ान एक मजदूर बच्चे की साथियों ये लिखा गया है मिथिलेश तिवारी के द्वारा। और बिल पावर लिखा गया है सोजन मरीन के द्वारा साथियों। साथियों गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा नवजीत सिंह के द्वारा लिखा गया है। The Chipko movement the people history Shekhar Pathak के द्वारा लिखा गया है। City of joy and freedom at midnight ये डायनामिक लेपियर के द्वारा लिखा गया है। वार एंड वुमेन ये डॉक्टर एम ए हसन के द्वारा लिखा गया है। और फुलंगे नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो लेखनाथ छत्री है साथियों। कौन है? लेखनाथ छत्री।
अगला प्रश्न साथियों हमारा है, ये प्रश्न साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सांस अभियान किसने शुरू किया है। ये सांस अभियान क्या है? तो निमोनिया की रोकथाम के लिए किस राज्य सरकार ने सांस अभियान की शुरुआत की है? तो मणिपुर ने साथियों किया है सांस अभियान की शुरुआत। अब मणिपुर ने की है तो देखो मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। मणिपुर के गवर्नर कौन है? अनसुईया उइके। मणिपुर के चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह साथियों मणिपुर के चीफ मिनिस्टर हैं। मणिपुर में जो राज्यसभा सीट है वो है एक और लोकसभा सीट कितना है? दो। मणिपुर की स्थापना हुई 21 जनवरी 1972 को। साथियों देखो, किबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान ये विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क है जो साथियों इम्फाल और बिष्णुपुर जिले में स्थित है। साथियों किबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है जो इम्फाल और बिष्णुपुर जिले में स्थित है और इसे 1977 में राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया था। और ये जो किबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान है ये लोकटक झील पर स्थित साथियों है। कौन सी झील पर? लोकटक झील पर। किस राज्य में? तो मणिपुर के इम्फाल और बिष्णुपुर जिले में। साथियों इम्फाल मणिपुर की कैपिटल भी है। साथियों देखो, सिरोही राष्ट्रीय उद्यान मणिपुर में है और मणिपुर में एक झील है लोकटक झील किस राज्य में है? तो मणिपुर में है। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि लोनार झील किस राज्य में है, ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। अगला प्रश्न हमारा है, वासुदेव देवनानी किस राज्य के विधानसभा अध्यक्ष बने हैं? साथियों मैंने क्या पूछा? वासुदेव देवनानी किस राज्य के विधानसभा अध्यक्ष बने हैं? तो साथियों यह भारत का सबसे बड़ा राज्य है जिसका नाम है राजस्थान, क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से। तो वासुदेव देवनानी जो बने हैं वो राजस्थान विधानसभा के अध्यक्ष बने हैं। साथियों देखो, अभी हाल ही में राजस्थान में विधानसभा चुनाव हुआ था, तो देखो राजस्थान की स्थापना जो हुई है वो 1 नवंबर 1956 को हुई है और राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। जयपुर को बोलते हैं पिंक सिटी और जोधपुर को बोलते हैं ब्लू सिटी। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं भजन लाल शर्मा और राजस्थान के राज्यपाल कौन है? कलराज मिश्र हैं। राजस्थान में राज्यसभा सीट 10 है, लोकसभा सीट 25 है और विधानसभा सीट 200 है। साथियों कितना है? 200। देखो साथियों, राजस्थान में विधानसभा चुनाव हुआ है तो बीजेपी पार्टी ने साथियों जीत यहाँ पर हासिल की है। बीजेपी साथी साथी पार्टी को 115 सीटें मिली है और इंडियन नेशनल कांग्रेस को 69 सीटें मिली हैं साथियों। और राजस्थान जो है वो क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है साथियों। तो देखो राजस्थान के कुछ नेशनल पार्क को देखते हैं, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, जवाहर सागर वन्यजीव अभ्यारण्य, रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान, ये सब किस राज्य में है? तो राजस्थान में है साथियों। कौन कौन सा? सरिस्का, डेजर्ट, केवलादेव, रणथंभौर, जवाहर सागर, रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, माउंट आबू वन्य जीव अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य और मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क किस राज्य में है? तो राजस्थान में है साथियों। देखो, राजस्थान के कुछ महत्वपूर्ण झील को देखते हैं तो राजस्थान में है सांभर झील। साथियों, सांभर झील से ही दुनिया की सबसे पुरानी वृक्षारोपण का भी प्रमाण मिला है पाषाण काल का साथियों। साथियों, राजसमंद झील, पिछौला झील, जयसमंद झील, फतेह सागर झील और डिडवाना झील किस राज्य में है? तो राजस्थान में है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान है। राजस्थान के जैसलमेर को बोला गया है स्वर्ण नगरी, झीलों की नगरी बोला गया उदयपुर को, पिंक सिटी बोला गया है जयपुर को और ब्लू सिटी बोला गया है जोधपुर को। साथियों साथियों अगर आपको हमारी कंटेंट अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके। साथियों देखो, राजस्थान के पड़ोसी राज्य जो है वो कौन से हैं? पंजाब है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, मध्य प्रदेश है और गुजरात है। और अगर पड़ोसी देश के बारे में पूछते तो कौन सा हो जाएगा? पाकिस्तान। यहाँ से एक और प्रश्न बनता है कि भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी बॉर्डर लाइन है? तो भारत और पाकिस्तान के बीच कौन सी बॉर्डर लाइन है ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। अगला प्रश्न हमारा है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष कौन बनेंगे? तो प्रमोद अग्रवाल बनेंगे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष साथियों। अब देखो और भी कुछ महत्वपूर्ण संस्था है, जैसे कि table tennis of India federation की महिला अध्यक्ष है मेघना अहलावत साथियों। यहाँ से एक और प्रश्न बनता है आपका है कि table tennis of India federation की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो मेघना अहलावत भी बनी है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त जो बने हैं वो कौन बने हैं? हीरालाल समारिया बने हैं। कौन बने हैं? हीरालाल समारिया साथियों। भारतीय कुश्ती महासंघ के जो अध्यक्ष बने हैं वो बने हैं संजय सिंह साथियों। टाटा पावर रिन्यूएबल एनर्जी के एमडी एंड सीईओ बने हैं दीपेश नंदा। रेलवे बोर्ड की अध्यक्ष और महिला सीईओ साथियों है जया वर्मा सिन्हा, जो रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष है साथियों। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने हैं के एन शांता कुमार। कौन बने हैं? के एन शांता कुमार। साथियों, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के नए प्रमुख कौन बने हैं? मनीष देसाई। केंद्रीय प्रत्यक्ष और सीमा शुल्क बोर्ड के नए अध्यक्ष बने हैं संजय कुमार अग्रवाल। रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक कौन है? मनोज यादव हैं। साथियों, नाबार्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? साजी गेबी। साथियों, मनोज यादव से एक प्रश्न याद आ गया आपका कि मोहन यादव, मोहन यादव किस राज्य के मुख्यमंत्री बने हैं, ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको।
भारतीय तटरक्षक बल के 25वें महानिदेशक बने हैं राकेश पाल साथियों। हिंदू ग्रुप की नई अध्यक्ष कौन बनी है? तो निर्मला लक्ष्मण बनी है हिंदू ग्रुप की साथियों नई अध्यक्ष। अशोक लीलैंड के एमडी एंड सीईओ कौन है? सीनू अग्रवाल। सीबीआई के नए निर्देशक कौन है? प्रवीण सूद। ट्विटर के नए सीईओ कौन है? लिंडा याकारिनो साथियों। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो मनोज सोनी है। भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला चेयरपर्सन कौन है? तो रवनीत कौर है साथियों। कौन है? रवनीत कौर भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला चेयरपर्सन बनी है। यूको बैंक के एमडी कौन है? अश्वनी कुमार है। मौसम विज्ञान संगठन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अब्दुल्ला अल मंडोस बने हैं साथियों। कौन बने हैं? अब्दुल्ला अल मंडोस। साथियों अगला प्रश्न हमारा है, इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 के अनुसार कार्य करने के लिए भारत का सबसे पसंदीदा शहर कौन बना है साथियों? तो देखो इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 के अनुसार युवाओं के लिए जो भारत का सबसे पसंदीदा शहर बना है वो कौन बना है? तो केरल का तिरुवनंतपुरम और कोचीन बना है। तो केरल साथियों इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 में कार्य करने के मामले में प्रथम स्थान पर साथियों है। ये युवाओं का साथियों पसंदीदा शहर है और महिलाओं का भी साथियों ये युवा से ज्यादा साथियों महिलाओं का ये पसंदीदा शहर है कार्य करने के मामले में साथियों। और ये रिपोर्ट किसकी है? इंडिया स्किल रिपोर्ट 2024 की साथियों है। अब केरल तो देखो, केरल के कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं। केरल की राजधानी आपको पता होगा तिरुवनंतपुरम साथियों। केरल के गवर्नर कौन है? आरिफ मोहम्मद खान है केरल के गवर्नर साथियों। केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनराई विजयन है। केरल में राज्यसभा 9 है और लोकसभा 20 है। पराम्बिकुलम राष्ट्रीय उद्यान और पेरियार राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? तो केरल में है। साथियों ये था आज का हमारा महत्वपूर्ण करंट अफेयर और स्टैटिक साथियों। साथियों कल मैंने आपसे दो प्रश्न किया था, यूनेस्को की स्थापना कब हुई? 16 नवंबर 1945 को हुई। इसरो के चेयरमैन कौन है? तो श्रीधर सोमनाथन साथियों इसरो के नए चेयरमैन है साथियों। साथियों आज का आपका दो प्रश्न है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। सीबीआई के निर्देशक कौन है? और दूसरा प्रश्न हमारा है, विश्व का एकमात्र तैरता रा-, हुआ राष्ट्रीय पार्क या राष्ट्रीय उद्यान का नाम क्या है और यह किस राज्य में है? इस दोनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। ये था आज का हमारा महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। साथ साथ बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके साथियों। धन्यवाद।